Assalamualaikum, मेरा नाम Muhammad Rehan है और आप देख रहे हैं pharmacy technician academy YouTube channel. आज की इस वीडियो में हमारा दसवां चैप्टर है introduction to drug used in anaesthetic, यानी कि Anesthetic agent कौन से हैं। तो anesthesia is insensitivity to pain specially as artificially induced by the administration of gases drug before a surgical operation. यानी कि Anesthesia की आगे फिर मज़ीद दो टाइप्स दी हुई हैं, जनरल और लोकल। जनरल होता है यानी कि पूरी बॉडी का Anesthesia, आपको कोई सेंस ऑफ फीलिंग नहीं होती, कुछ भी महसूस नहीं होता कि आसपास कौन खड़ा है, आप बेहोशी की हालत में होते हैं ना आपको दर्द महसूस होता है। तो इस हालत में अगर पूरी बॉडी में से किसी ऑपरेशन, किसी ऑर्गन का ऑपरेशन करना हो तो उसके अंदर general Anesthesia दिया जाता है। अगर आपने किसी स्पेसिफिक पार्ट का करना है, दांत का करना है, किसी एक उंगली का करना है, किसी जगह का स्किन के ऊपर ऑपरेशन करना है, तो उसके लिए लोकल एनेस्थेटिक अप्लाई किया जाता है, जो कि आम छोटे सर्जिकल ऑपरेशन के लिए यूज़ होता है। For patient undergoing surgical and medical procedure, anesthesia provide these five important benefit, यानी कि sedation and reduction of anxiety, परेशानी को भी कम करता है आपकी कि ऑपरेशन हो रहा है, कुछ लोग बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं कि पता नहीं क्या होगा उनके साथ, तो उस परेशानी को कम करता है। Lack lack of awareness and amnesia, शऊर भी नहीं होगा उसको, ज़ाहिर बात है जब वो बेहोशी की हालत में होगा। Skeletal muscle relaxation, suppression of undesirable reflexes, यानी कि इसमें अक्सर उल्टी आती है, इस तरह की चीज़ें, तो उनको भी ये कंट्रोल करते हैं Anesthetic agent. और एनाल्जेसिया यानी कि दर्द भी नहीं होगा। फिर इसके बाद Anesthesia की स्टेजेस हैं, ये आपको याद रखनी है। सबसे पहले एनाल्जेसिया, जब भी Anesthesia दिया जाता है सबसे पहले एनाल्जेसिया यानी कि पेन की सेंसेशन का ख़त्म हो जाती है। उसके बाद है स्टेज ऑफ एक्साइटमेंट, इसके अंदर बहुत से लोग मुख्तलिफ हरकतें करते हैं, यानी कि कोई हाथ पैर या हो सकता है वो अपने ऑपरेशन जो है उसका बेड बेड से नीचे आ जाए, कुछ भी कर सकता है एक्साइटमेंट के अंदर, यानी कि वो अपने शऊर खो देते हैं। ये कुछ देर के लिए ही होता है, इसकी फिर फ़ौरन बाद जो है स्टेज ऑफ सर्जिकल Anesthesia आ जाता है। फिर इसके मज़ीद चार प्लेन होते हैं जो कि इसमें नहीं दिए हुए, यानी कि प्लेन वन, टू, थ्री और फोर। तो ज़्यादातर टू थ्री के अंदर ऑपरेशन किया जाता है। अगर फोर तक चला जाए या फिर उसके बाद स्टेज ऑफ मेड्यूलरी डिप्रेशन या फिर रिस्पिरेटरी डिप्रेशन, इसके अंदर जाके पेशेंट की ज़िंदगी को ख़तरा होता है, वो मौत के मुंह में भी जा सकता है। इसके बाद ड्रग्स दी हुई हैं जो कि इनहेल्ड है के अंदर Halothane है, इंट्रावीनस के अंदर बेंजोडाइज़ेपिन है और लोकल के अंदर जो है वो लाइडोकेन है। सबसे पहले हमारे पास है Halothane. Halothane है जी, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन इसका हमें नहीं पता। No specific receptor has been identified as the locus of general anesthetic action. General anesthetic increase the sensitivity of GABA receptor and clinically effective concentration of the drug, यानी कि GABA receptor को उसकी एक्टिविटी को इंक्रीज कर देता है। This cause a prolongation of the inhibitory chloride ion current after a pulse of GABA release.
Postsynaptic neuronal excitability is diminished. Halothane induced the anesthetic state rapidly and quick recovery made it an anesthetic of choice. यानी कि ये जल्दी जल्दी जो है इसका ऑनसेट ऑफ एक्शन भी तेज़ है, ऑफसेट ऑफ एक्शन भी तेज़ है, जल्दी असर करेगा और जल्दी जिस्म से एक्सक्रीट आउट भी हो जाएगा। इसके बाद थेराप्यूटिक यूज़ है इसका potent anaesthetic but a relatively weak analgesic, इसलिए इसके साथ कोई आप एनाल्जेसिक देते हैं, ज़्यादातर मॉर्फिन दी जाती है इसके साथ एनाल्जेसिक। पोटेंट ब्रोंकोडाइलेटर है, आपकी सेक्रेशन को ख़त्म कर देगा। Halothane relax both skeletal and uterine muscle, तो अगर स्केलेटल मसल की या यूट्राइन मसल की सर्जरी के अंदर भी यूज़ किया जाता है इसको। फार्माकोकाइनेटिक है, is oxidatively metabolized in the body to tissue. Anesthesia is not repeated at interval of less than two to three weeks, यानी कि अगर आपने आज Halothane दी है तो फिर इसके बाद दो से तीन हफ्ते तक आप मज़ीद इस किस्म की कोई सर्जरी उसके साथ नहीं करेंगे। एडवर्स इफेक्ट में इसके ब्रेडिकार्डिया है, मैलिग्नेंट हाइपरथर्मिया, उसके बाद है आइसोफ्लूरेन, डिसफ्लूरेन, सीवोफ्लूरेन, ये जो है इसका एडवर्स इफेक्ट नहीं है, ये भी इसके साथ की ही मिलती जुलती ड्रग्स हैं। तो उम्मीद है आपको ये ड्रग समझ आ गई होगी। अगर कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।